Hello everyone, this is your online tutor Nature Arun. Today I am going to explain chapter number 5. The chapter is A House to Live In. रहने के लिए एक घर। हम सभी घर में रहते हैं। वह घर कच्चा हाउस हो सकता है या पक्का हाउस हो सकता है, फ्लैट हो सकता है, अपार्टमेंट हो सकता है, bungalow हो सकता है या हट्स भी हो सकता है, tent हो सकता है, igloo हो सकता है, houseboat हो सकता है, caravan हो सकता है। वो डिफरेंट टाइप का हाउस हो सकता है। तो आइए हम लोग इस चैप्टर में स्टडी करते हैं डिफरेंट हाउस के बारे में। We all live in a house. हम सभी एक घर में रहते हैं। A house keeps us safe. और एक घर जो है वो हमें सुरक्षित रखता है। It protect us from heat, cold, rain and wind. और यह जो घर है वो हमें उष्मा से, ठंडी से, वर्षा से और विंड से, जो हवा है उससे हमें क्या करते हैं, प्रोटेक्ट करता है। It also protect us from animals and thieves. और यह एनिमल से, जानवरों से और चोरों से भी बचाता है। कौन? House. Houses are of different types. अब हम लोग यहाँ स्टडी करेंगे डिफरेंट टाइप्स के हाउस के बारे में। In a small village most people live in the huts which are made of mud, straw and bamboo. छोटे छोटे गांवों में जो लोग हैं वह कहाँ रहते हैं? हट्स में, झोपड़ी में रहते हैं। और वह किस चीज़ का बना होता है? मड का बना होता है। मड जानते हैं आप लोग, कीचड़ को कहते हैं, मिट्टी का। स्ट्रा जो खरपतवार होता है एंड बम्बू जो बांस होता है उस, उसका बना हुआ होता है। This type of houses are called kuchcha house. और जो हाउस मड से बना हो, स्ट्रा से बना हो, बम्बू से बना हो, ऐसे हाउस को हम लोग कच्चा हाउस कहते हैं। यह घर किस चीज़ से बना हुआ है? मड से बना हुआ है, बम्बू से बना हुआ है और स्ट्रा से बना हुआ है। तो इस घर को हम लोग क्या कहेंगे? कच्चा हाउस कहेंगे। आप सभी ध्यान देंगे, यह क्या है? कच्चा हाउस है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं? हट कहते हैं, झोपड़ी कहते हैं। People in towns and cities live in pucca houses. शहरों में जो लोग हैं वो कहाँ रहते हैं? पक्का घर में रहते हैं। These houses are made of cement, bricks, stones, steel and iron. जो पक्का हाउस होता है वो किस चीज़ का बना होता है? वो सीमेंट से बनता है, ब्रिक्स लगता है उसमें, ईंटें लगते हैं, और स्टोन लगता है, स्टील लगता है और आयरन लगता है, तब जाकर के वो घर बनता है। और उस घर को हम लोग क्या कहते हैं? पक्का हाउस कहते हैं। यहाँ पर जो हम लोग bungalow देख रहे हैं यह किस से बना हुआ है? इसमें सीमेंट लगा हुआ है, ब्रिक्स लगा हुआ है, सैंड लगा हुआ है, ये सारे इसमें स्टील, आयरन ये सब लगा हुआ है और इन सारे आइटम से जब कोई बिल्डिंग लग करके बनता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? पक्का हाउस कहते हैं। ये bungalow यहाँ देख रहे हैं, यह एक क्या है? bungalow है। Some houses are very big, कुछ घर जो है बहुत बड़ा होता है। There are many rooms in this house, और इस घर में बहुत सारे कमरा होता है। There is also a very big lawn outside the house, और उस घर के बाहर में एक लॉन भी होता है। लॉन क्या है? ये घास का मैदान होता है जहां वॉकिंग वगैरह हम लोग कर सकते हैं। Outside of the house. Such independent houses are called bungalows. और ठीक ऐसे इंडिपेंडेंट जो घर है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? बेंगलोज बोलते हैं। अभी हम लोग यहाँ देख रहे हैं यह क्या है? बेंगलोज। और इसके साइड में क्या देख रहे हैं? ये लॉन भी दिख रहा है। In cities you must have seen tall buildings. हम लोग शहरों में क्या देखें? बहुत लंबे लंबे बिल्डिंग्स को देखते हैं। These are made of iron, cement, bricks and stones. और यह घर किससे बना हुआ है? आयरन से, सीमेंट से, ब्रिक्स से और स्टोन से बना हुआ है। There are many flats in a building. और इस बिल्डिंग में कई सारे फ्लैट्स होते हैं और एक फ्लैट्स में हम लोग जानते हैं दो तीन कमरे जरूर होते हैं। One family can live in each flat, और प्रत्येक फ्लैट में एक फैमिली रह सकता है आसानी से। अब हम लोग यहाँ पर जो देख रहे हैं ये क्या है? बहुत ही टाल बिल्डिंग दिख रहा है हम लोगों को, और इसमें इस प्रकार का फ्लैट्स हम लोग कई देखते हैं, उसमें होता है जिसमें एक एक फैमिली आसानी से रह लेते हैं। Do you know a skyscraper is multi storey building having many floors. और जो स्काई स्क्रेपर होता है वो मल्टी स्टोरी बिल्डिंग होता है जिसमें बहुत सारे फ्लोर्स होते हैं। Most people live in permanent houses, but the people who move from one place to another live in temporary house. और अधिकांश जो लोग हैं वह permanent house में रहते हैं, एक अपना घर बना लेते हैं, वो परमानेंट घर होता है और उसमें रहते हैं। बट कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको एक प्लेस से दूसरे प्लेस पर मूव करना पड़ता है और वो वहाँ पर कैसे रहते हैं? temporary house बनाते हैं। यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं यह क्या है? ये tent, यह tent बनाया गया temporary है, अस्थाई है। जो permanent house होता है वो क्या होता है? अस्थाई हाउस होता है, और ये temporary है, ये अस्थाई है, इसको यहाँ से निकाल करके कहीं दूसरे जगह हम लोग लगा सकते हैं। People who live in deserts often live in tents. और वैसे लोग जो डिजर्ट में रहते हैं वह tent में रहते हैं। डिजर्ट में क्या होता है, वो अपना tent बना लेते हैं। These tents can be moved easily and set up at another place. और वह जो tent होता है उसको आसानी से हम लोग मूव कर सकते हैं दूसरे जगहों पर, लेकिन हम लोग permanent house को मूव नहीं कर सकते हैं। इसलिए जिसको मूव करना होता है कुछ महीनों के बाद में, कुछ सालों के बाद में, तो वह क्या करते हैं, अपना अस्थायी घर बनाते हैं, temporary house बनाते हैं। Some people travel from one place to another for their livelihood. कुछ लोग हैं जो अपने जीविकोपार्जन के लिए एक जगह से दूसरे जगह ट्रेवल करते रहते हैं, यात्रा करते रहते हैं। They live in caravans. Caravan is a house on wheels. Caravan जो है एक प्रकार का घर है जो व्हील्स पर होता है, चक्कों पर रहता है, अर्थात वो एक वैन, caravan नाम ही है इसलिए जिससे caravan क्या है, एक वैन है, जिससे स्पष्ट हो रहा है कि वह वैन में ही होगा। Some people live in houses near the bank of river और इन अ लेक। और कुछ लोग जो हैं वो घरों में रहते हैं कहाँ पर, बैंक के किनारे या रिवर के किनारे। Some people live in houses near the bank of river और इन अ लेक। कुछ पीपल जो होते हैं, लोग होते हैं, वो नदियों के किनारे या लेक्स के किनारे, जो झील होते हैं उसके किनारे रहते हैं। The houseboats are made of wood, ropes, straws and bamboos. और जो houseboat होता है वो किस का बना होता है, तो वुड से बना होता है, रोप से, रोप यहाँ क्या है, रस्सी है, स्ट्रा कुछ खरपतवार जो होता है, पुआल वगैरह, और बम्बू से यह बना होता है। ऊपर में हम लोग देखे भी हैं, एक बार पुनः देखते हैं। यह क्या है, houseboat है, इसमें लोग क्या करते हैं, इसी में रहते हैं। People who live in very cold places live in igloos. और वैसे लोग जो बहुत ही ठंडे प्रदेशों में रहते हैं तो वह कहाँ रहते हैं, इग्लूज में रहते हैं। These houses are made of solid snow. और ये जो इग्लूज होता है यह सॉलिड स्नो का बना हुआ है, एक ठोस बर्फ के टुकड़े से बनाया गया है। The roofs of these houses are dome shape. और जो यह घर है, जो igloo है, उसका जो शेप होता है कैसा होता है, उसका रूफ का तो डोम शेप होता है, गुंबद नुमा होता है। गुंबद हम लोग देखते हैं ना मंदिर का या मस्जिद का, ठीक उसी तरह से वो गुंबद नुमा बनाया जाता है। एंड igloo, यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जो पीपल हैं अपना जो घर बनाए हुए हैं डोम शेप में बनाए हुए हैं और ये जो है सॉलिड स्नो से बना हुआ है। यह क्या है? एक घर है और इस घर में डिफरेंट प्लेस को इंडिकेट किया गया, बताया गया। हम लोग उसको देखते हैं। टॉप में क्या है? रूफ है, छत है। उसके बाद क्या है? बेडरूम इंडिकेट किया गया है, यहाँ आप देख सकते हैं। फिर साइड में राइट साइड में क्या देख रहे हैं? बाथरूम। उसके बाद वॉल, यहाँ जो दीवार है उसको इंडिकेट किया गया है। लिविंग रूम, यह क्या है? अभी हम लोग देख रहे हैं वॉल के नीचे में लिविंग रूम है और उसके नीचे क्या हो गया? फ्लोर हो गया। लेफ्ट साइड में जो हम लोग देख रहे हैं बेडरूम के नीचे में क्या है? ये किचन इंडिकेट किया गया है। तो ये डिफरेंट प्लेस जो है एक घर का, वो यहाँ पर इंडिकेट किया गया। वो उन सारे प्लेस पर हम लोग कुछ ना कुछ डिफरेंट थिंग्स करते हैं। अब जैसे बाथरूम है तो बाथरूम में हम लोग स्नान करते हैं। लिविंग रूम है उसमें अपना गेस्ट का welcome करते हैं, उससे डिस्कशन करते हैं। किचन में हम लोग क्या करते हैं? खाना पकाते हैं। बेडरूम में हम लोग क्या करते हैं? सोते हैं। अभी हम लोग यहाँ जो उस घर में डिफरेंट पार्ट्स जो इंडिकेट किए गए हैं अलग-अलग, उसके बारे में थोड़ा जानेंगे। फर्स्ट क्या है? लिविंग रूम है और लिविंग रूम में हम लोग क्या करते हैं? We sit and talk to our guest. अपने गेस्ट से हम लोग क्या करते हैं? बात करते हैं यहाँ पर इन द लिविंग रूम। और जो हमारे गेस्ट होते हैं उनसे हम लोग लिविंग रूम में बातचीत करते हैं, उनका हालचाल जानते हैं, उनके साथ कुछ बैठ, समय बैठकर गपशप करते हैं, फिर वो क्या वहाँ से चले जाते हैं। राइट साइड में क्या है? डाइनिंग रूम है आपका। We eat our meals in the dining room. Dining room में हम लोग अपना खाना खाते हैं। सब लोग यहाँ फैमिली के लोग बैठकर खाना खा रहे हैं। नेक्स्ट क्या है? Bedroom. We sleep in our bedroom. हम लोग जो है जो फ्लैट के बारे में डिस्कशन कर रहे थे ऊपर में, जो घर के बारे में, तो उसमें क्या बेडरूम भी इंडिकेट किया गया था। बेडरूम में हम लोग सोते हैं। राइट साइड में क्या है? Kitchen. We cook our meals in the kitchen. अपना खाना हम लोग कहाँ बनाते हैं? किचन में बनाते हैं। Bathroom. We take bath in the bathroom. हम लोग स्नान कहाँ करते हैं? बाथरूम में करते हैं, स्नान घर में करते हैं। It is keep our house clean. यह बहुत जरूरी है, यह महत्वपूर्ण है कि अपने घर को हमको साफ रखना होता है। Mosquitoes, flies and germs live in dirty places. जो मॉस्किटोज होते हैं, जो मच्छर होते हैं, फ्लाइज होते हैं, जर्म्स होते हैं, वो कहाँ रहते हैं? डर्टी प्लेस पर, गंदे प्लेस पर रहते हैं, गंदे जगहों पर रहते हैं। We should clean our house every day. और इसलिए हमें प्रत्येक दिन अपने घर का साफ सफाई करनी चाहिए। The household garbage should be collected in covered dustbins. और जो हाउस होल्ड गार्बेज है उसको हमको कलेक्ट करना चाहिए कवर्ड डस्टबिन में, जो ऐसा डस्टबिन हो जो ढका हुआ हो, उस पर ढक्कन हो। Wash basin, toilet and bathroom must be cleaned properly. जो हमारा वॉश बेसिन होता है, टॉयलेट होता है, बाथरूम होता है, उसको भी अच्छे से सफाई करनी चाहिए। Something to do. A here are the pictures of two houses. यहाँ पर दो हाउसेस का पिक्चर दिया गया है। Tick the house you would like to live in, और उस घर को टिक करना जिसमें आप रहना चाहेंगे।
Also explain to your teacher why you have chosen a particular house. और आपको अपने टीचर को बताना भी है कि आप क्यों उस घर में रहना पसंद करेंगे। तो आइए उसका पिक्चर हम लोग देखते हैं दोनों घर का। यहाँ पर हम लोग दोनों घर को देख रहे हैं कि जो फर्स्ट लेफ्ट साइड में जो घर है उसमें क्या है, बहुत ही जो थिंग्स है वो बेतरतीब ढंग से है, बिखरा हुआ है, कहीं कहीं फेंक दिया गया है, छत पर ऊपर से देखिए छत से पानी भी गिर रहा है, उसके आसपास बहुत ही डस्टबिन है और बहुत ही गार्बेज है, बहुत ही वो गंदा फ्लैट लग रहा है। जो हाउस है वो बहुत ही गंदा है। लेकिन राइट साइड में जो है हाउस है वह क्या है, बिल्कुल प्रॉपर वे में है, वो क्लीन है, सुंदर दिख रहा है। तो हम लोग किस घर में रहना पसंद करेंगे? जो राइट साइड है, जो क्लीन है, साफ है, उसमें हम लोग रहना पसंद करेंगे। यहाँ पर टिक किया गया है, राइट साइड जो जो घर है वो क्लीन है, उसमें हम लोग रहना चाहेंगे। B, fill in the blanks. Number one, our house keeps us, तो हमारा घर हमको क्या करता है, सेफ रखता है। House made of mud, straw and bamboos is called a kuchcha house. वह घर जो मड से, स्ट्रा से एंड बम्बू से बना हो उसको हम लोग क्या कहते हैं, कच्चा house. Third, people living along the river banks और in the lakes live in a. People, वैसे लोग जो नदियों के किनारे या लेक्स के किनारे रहते हैं, उस घर को हम लोग क्या कहते हैं, houseboat कहते हैं। Fourth, we welcome our guests in the living room. हम लोग अपने गेस्ट्स का वेलकम कहाँ करते हैं, तो लिविंग रूम में करते हैं। Fifth, big independent houses are called. जो बड़े इंडिपेंडेंट हाउस होते हैं उसको हम लोग क्या कहते हैं, बेंगलुरु कहते हैं। Six, an igloo has a dome shaped roof. जो igloo होता है उसका हम लोग वही पढ़े भी थे, हम लोग पीछे पढ़े भी थे। जो igloo होता है वो डोम शेप में होता है। Seven, a house made of solid snow is an, एक घर जो सॉलिड स्नो से बना हो उसको हम लोग क्या कहते हैं, igloo कहते हैं। C, name the different rooms in your house where you can. आप यहाँ पर डिफरेंट अपने रूम्स के बारे में बताएंगे जहाँ पर आप करते हैं। इंटरटेन योर गेस्ट, जो हमारे गेस्ट हैं उसका इंटरटेन हम लोग कहाँ करते हैं, लिविंग रूम में करते हैं। टेक अ बाथ, बाथरूम में करते हैं। स्लीप, बेडरूम में हम लोग स्लीप करते हैं। ईट योर मील्स, और अपना मील्स हम लोग कहाँ लेते हैं, डाइनिंग रूम में लेते हैं। यहाँ पर डी क्वेश्चन को भी देखते हैं। पुट अ टिक और cross against the following statements, और यहाँ पर कुछ स्टेटमेंट दिया गया उसके सामने सही या गलत का निशान लगाना है। Number one, we should clean our house every day, प्रत्येक दिन अपना घर हमें साफ करना चाहिए, तो ये टिक किया हुआ सही है। Second, garbage should be thrown on the road और इन द स्ट्रीट्स, हमें गार्बेज कहाँ फेंकना चाहिए, सड़कों पर या गलियों में फेंक देना चाहिए, नहीं, ये गलत बात है, क्रॉस किया गया है। Third, wash basin and toilet must be cleaned a properly, जो वॉश बेसिन होता है और टॉयलेट होता है क्या वो प्रॉपरली क्लीन किया जाना चाहिए, yes, true. Fourth, we should keep our clothes and toys at a proper place, हम लोगों को क्या अपना सामान जो कपड़े होते हैं या जो टॉयज होते हैं क्या प्रॉपर प्लेस पर रखना चाहिए? यस, यह क्या है, सही है, टिक किया हुआ है। अभी हम लोग ई भी देखेंगे, इसको भी कंप्लीट कर लेते हैं। Given below are the things that are use to keep our house clean. यहाँ पर कुछ जो थिंग्स दिया गया जिसको हम लोग अपने घर में साफ सफाई, आइडेंटिफाई एंड नेम देम, उसको पहचानना है और उसका नाम लिखना है। नंबर वन में क्या है, मोप एंड वाटर। सेकंड में क्या है, ब्रूम, जिसको हम लोग अपने घर में यूज करते हैं साफ सफाई के लिए। अभी ये क्या है, किचन टॉवेल। उसके बाद क्या है, टॉयलेट क्लीनर है हमारा। और उसके बाद क्या है, फ्लोर क्लीनर यहाँ दिया हुआ है। और लास्ट में क्या है, ब्रश है। ये डिफरेंट ब्रश को हम लोग अपने घर में साफ सफाई के लिए यूज करते हैं। और यहाँ जो स्मार्ट बॉय है वो क्या कर रहे हैं, I always keep my house clean, मैं अपना घर हमेशा सदैव क्या करता हूँ, साफ रखता हूँ। और हम सभी को भी अपना घर साफ रखना चाहिए, स्वयं भी साफ रखना चाहिए, अपने घर को भी साफ रखना चाहिए, अपने पड़ोस का को भी साफ सुथरा रखना चाहिए, अपने सिटी को साफ सुथरा रखना चाहिए, अपने राज्य को साफ सुथरा रखना चाहिए। और फिर ऐसे ही अगर सभी लोग करते हैं तो फिर वह कंट्री, वह देश भी क्या होगा, बिल्कुल साफ सुथरा होगा, क्लीन होगा, जिससे वह देश, वह राज्य, वह सिटी, वह जिला, सब लोग क्या होगा कि सबका सब बिल्कुल स्वच्छ और सुंदर दिखेगा और सबको मनमोहक लगेगा। इसलिए हम सभी को साफ सफाई पर विशेष ध्यान देना चाहिए। फिर मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।